Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे Hezbollah के one of the top leader ibrahim aqil का डेथ हो गया है एयर स्ट्राइक में। जो एयर स्ट्राइक किया गया था इसराइल के द्वारा लेबनान के कैपिटल बेरूत। ibrahim aqil को लास्ट 20 साल से इसराइल और यूएस ढूंढ रहा था। इसके पीछे भी एक रीजन है जो मैं आपको आगे जाके बताता हूँ। ऑन the other side इस बार जो एयर स्ट्राइक हुआ, इस बार एयर स्ट्राइक में पूरा बिल्डिंग को इसराइल की तरफ से गिरा दिया गया और, और इसी एयर स्ट्राइक में ibrahim aqil का डेथ हो गया। ये आगे Hezbollah की तरफ से, on the other side Israel के तरफ से भी कंफर्म किया गया है। कहा जा रहा है हसन नसरल्लाह जो कि Hezbollah को चलाते हैं, उनके ये बहुत ही करीब थे और फौज सगर के डेथ के बाद ज़्यादातर जो जिम्मेदारी था वो कम्प्लीटली ये ibrahim aqil के पास ही दिया गया था Hezbollah में। वो लोग अपने तरफ से एक मीटिंग ऑर्गेनाइज कर रहे थे, तभी अचानक से ये एयर स्ट्राइक किया गया और जिसमें इनका डेथ हो गया। तो एग्जैक्टली क्या हुआ था वो आपको बताते हैं। Hezbollah के आज के डेट में अगर देखा जाए डिफरेंट टाइप ऑफ फोर्सेस है। Among all the forces one of the जो इंपॉर्टेंट फोर्सेस था वो था आपका रदवान फोर्सेस। तो ये रदवान फोर्सेस के जो लीडर्स थे वो लोग अपने तरफ से एक मीटिंग ऑर्गेनाइज किया था और ये जो मीटिंग ऑर्गेनाइज किया गया था ये एक रेसिडेंशियल एरिया में ऑर्गेनाइज किया गया था। यह बिल्डिंग जो था ये बेरूत के एक रेसिडेंशियल एरिया के जो पार्किंग है, मतलब जो बेसमेंट में जो पार्किंग होता है जहाँ कार का, उस एरिया में ये मीटिंग ऑर्गेनाइज किया गया था। अब ये जो इन्फॉर्मेशन से ये पहले से इसराइल के पास था, इसराइल के जो मोसाद है वो लोग अपने तरफ से क्या किया, एयर स्ट्राइक किया, जिसमें सिर्फ वही बिल्डिंग को टारगेट किया गया और वही बिल्डिंग वहाँ एग्जैक्टली कम्प्लीटली कोलैप्स कर गया। जब ये बिल्डिंग कोलैप्स कर गया तो अचानक से बहुत ही केओस हो गया हर साइड में और उसके बाद जो Hezbollah के मिलिटेंट्स थे वो लोग अपने तरफ से सारा जो स्ट्रीट था उसको ब्लॉक कर दिया। सिर्फ एम्बुलेंस वहाँ ट्रैवल कर पा रहा था और बाकी किसी को ट्रैवल करने नहीं दिया गया। और आगे जाके देखा गया इसराइल के तरफ से कहा गया कि ये जो अटेम्प्ट था इसमें ऑलरेडी 14 से 15 जो पीपल है उन लोगों का डेथ हुआ है, जिनमें इसराइल का कहना था कि ये लोग जो है ये कम्प्लीटली Hezbollah से कनेक्टेड थे और Hezbollah के जो लीडर्स थे वो लोगों का ही मीटिंग था, इसलिए जो डेथ हुआ है उन लोगों का ही हो गया है। ऑन the other side अगर लेबनान का बात सुने तो उन लोगों का कहना है कि ये लेबनान के सिटीजन्स थे, ये लोग कोई Hezbollah से बिलोंग नहीं करते और ये स्ट्राइक में लेबनान के जो सिटीजन्स थे उन लोगों का ही डेथ हुआ है। तो आगे जाके Hezbollah के जो मिलिटेंट्स थे वो लोग अपने तरफ से जितना भी स्ट्रीट था सबको पूरा एकदम ब्लॉक कर दिया। साथ ही साथ एम्बुलेंस आया, एम्बुलेंस आके उन लोगों को रेस्क्यू करने का कोशिश किया, मगर, मगर end of the day Israel के तरफ से भी ये क्लेम किया गया। ऑन the other side आगे जाके Hezbollah ने भी ये मान लिया कि उन लोगों के जो टॉप लीडर्स थे ibrahim aqil, उनका डेथ हो गया है ये स्ट्राइक। तो अगर देखा जाए लास्ट कुछ महीनों से Hezbollah का जो टाइम है वो अच्छा नहीं चल रहा है। पहले फौद शकर का डेथ हो गया, इस बार जो है आपका ibrahim aqil का डेथ हो गया। ऑन the other side इसके अलावा भी अगर हम लोग देखें तो डिफरेंट टाइम में Hezbollah की तरफ डिफरेंट अटैक किया गया इसराइल के द्वारा। जैसे कि अगर हम लोग देख ले पेजर अटैक या फिर उसके बाद जो हुआ कि आपका वॉकी टॉकी अटैक, उसके बाद रेडियो अटैक, तो हर किसी अटैक में ही एंड ऑफ द डे जो होता है कि भाई Hezbollah का जो टीम था, Hezbollah का जो टीम वो धीरे धीरे तोड़ रहा है और एक एक करके डेथ हो रहा है। तो ये सब देखते हुए हम लोग को ये पता चलता है कि प्रेजेंटली अगर देखा जाए Hezbollah के कोई भी लीडर्स जो है वो सिक्योर नहीं है। अगर हम लोग हसन नसरुल्लाह को ले लेते हैं जो Hezbollah चलाते हैं, उनका लाइफ का भी जो रिस्क है वो काफ़ी बढ़ गया है। हो सकता है कि इसराइल कभी भी कहीं भी उनको भी टारगेट कर ले। तो अभी जो क्वेश्चन अराइज होता है कि भाई मोसाद जो है वो इतना परफेक्शन कैसे अपना बना सकता है, मतलब मोसाद कोई भी ऑपरेशन करता है उसमें इतना परफेक्शन कैसे मिल सकता है? क्योंकि प्रेजेंटली हम लोग अगर ये ऑपरेशन को देखें तो अगल बगल के जितना भी बिल्डिंग्स था एज पर इसराइल, कोई भी बिल्डिंग में कुछ भी खरोच नहीं आया, सारा बिल्डिंग जो है वो कम्प्लीटली सिक्योर है। ऑन द अदर साइड वो लोग जिस बिल्डिंग को टारगेट किया था बस वही बिल्डिंग जो है वो कोलैप्स कर गई। इसके अलावा भी अगर हम लोग पास्ट में देखें जिस टाइम में वॉकी टॉकी अटैक हुआ या फिर जो पेजर अटैक हुआ, तो उस टाइम में कैसे मोसाद के पास एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन था कि किससे ये Hezbollah अपने लिए ये वॉकी टॉकी या फिर ये जो जितना भी इलेक्ट्रिकल डिवाइस है जैसे कि ये पेजर ये सब खरीदते हैं। ऑन द अदर साइड जब फौज सोकर का डेथ हुआ at that point of time, तब भी इसराइल बहुत ही परफेक्टली ये ऑपरेशन को कंप्लीट किया है। तो ये सब देखने के बाद हम लोगों को लग ही सकता है कि आगे जाके हो सकता है कि ये Hezbollah के जो मिलिटेंट्स है इनमें से बहुत कोई जो है वो मोसाद से मिला हुआ है और वो लोग ही अपने तरफ से ये सारा जो इन्फॉर्मेशन है वो मोसाद को सप्लाई कर रहा है, जिसके वजह से ही मोसाद इतना परफेक्टली एग्जैक्ट टाइम पे इतना सारा जो ऑपरेशन है उनमें सक्सेसफुल हो पा रहा है। ऑन द अदर साइड ये भी हो सकता है कि लेबनान के जो सिटीजन्स है वो लोग अपने तरफ से कोई इन्फॉर्मेशन जो है वो मोसाद को सप्लाई कर दे रहा है, जिसके वजह से मोसाद इतना परफेक्टली ये सारा ऑपरेशन हैंडल कर पा रहा है। इसके अलावा भी अगर देखा जाए, हम लोग को जैसे पता ही है कि मोसाद के पास आज के डेट में दुनिया का one of the advance system है, जिस सिस्टम से वो लोग किसी को भी ट्रैक बहुत ईजीली कर सकते हैं। मगर वो जो ट्रैक है उसमें हंड्रेड परसेंट उन लोग कितना कॉन्फिडेंट कैसे हो रहा है कि भाई ये जो है ये कोई Hezbollah के लीडर से ऐसा कोई इन्फॉर्मेशन के लिए ऑब्वियसली उन लोगों को कुछ ना कुछ तो इंटेल का ज़रूरत होता है। और हो सकता है कि Hezbollah से ही कोई ये जो इंटेल है ये कम्प्लीटली उन लोगों को सप्लाई कर रहा है। आगे जाके उन लोगों के पास जब ये इन्फॉर्मेशन आ रहा है वो लोग अपने तरफ से एक स्टेप अहेड जाके अपना टेक्नोलॉजी को यूज़ कर रहे हैं, जिसके बाद ये सारा जो ऑपरेशन है उनमें वो लोग सक्सेसफुल हो रहा है। प्रेजेंटली इसराइल का जो अटैक था उसमें इसराइल ने अपने तरफ से 100 मिसाइल्स दागा था। On the other side Hezbollah ने अपने तरफ से 130 मिसाइल दागा इसराइल पे, मगर इसराइल का एक भी कैजुअलिटी नहीं है, क्योंकि इसराइल का कहना था, मतलब idf जो है इजरायली डिफेंस फोर्स, उन लोगों का कहना था उन लोगों के पास कम्प्लीटली इन्फॉर्मेशन था और वो लोग अपने तरफ से जितना भी स्टेप लेना था वो सब कुछ ले लिए। इसके वजह से किसी का भी कुछ भी डेथ नहीं हुआ इसराइल में और वो लोग कम्प्लीटली सेफ एंड सिक्योर है। उन लोगों की तरफ से सिर्फ मिसाइल आया, on the other side Israel का कुछ भी कैजुअलिटी नहीं हुआ। तो जैसे मैंने आपको कहा कि ये जो इन्फॉर्मेशन है ये पहले से ही मोसाद के पास रहता है कि Hezbollah के कौन से लीडर्स कहाँ ट्रैवल करने वाले हैं। On the other side Hezbollah अगर इसराइल पे अटैक करेगा या फिर मिसाइल दागेगा तो तक कब कितना मिसाइल दागेगा, कहाँ पे दागेगा, ये सारा इन्फॉर्मेशन अगर हम लोग देखें हमेशा से मोसाद के पास पहले से ही रहता है, जिसके वजह से इसराइल का कोई कैजुअलिटी नहीं होता है। ऑन the other side अगर देखा जाए Hezbollah जो है वो दिन ब दिन उन लोग का जो काउंट है वो घटता ही जा रहा है। तो ये सब सुनने के बाद आप बोल ही सकते हो कि भाई ये Hezbollah जो है ये बार बार क्यों इसराइल पे अटैक करता है। एग्जैक्टली एक एरिया है जिस एरिया का नाम है गैलीली। ये जो गैलीली एरिया है इसको इसराइल ने बहुत दिन से ही हड़प कर रख दिया है, जिसके वजह से Hezbollah जो है वो अपने तरफ से कोशिश करता है बार बार कि ये जो एरिया है इसको वापस लेने का, और वो लोग अटैक करते हैं। मगर अभी जो है अभी इसराइल का जो वहाँ अपना जो idf है वो कम्प्लीटली एक्टिव है। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए इसराइल वो जगह को अपना कंट्री का ही जगह मानने लगा है, जिसके वजह से इसराइल भी अपने तरफ से डिफरेंट टाइम में प्रोटेस्ट करता है। एग्जैक्टली प्रोटेस्ट क्या करते हैं उन लोगों को, उन लोग डायरेक्टली Hezbollah के जो कमांडर्स है, Hezbollah के जो टीम है उन लोगों को अटैक करते हैं। दोनों कंट्री में हमेशा ही झड़प लगा ही रहता है ये एरिया को लेके। ऑन द अदर साइड अगर हम लोग ibrahim aqil को देखें तो जैसे मैंने आपको कहा कि लास्ट 20 साल से यूएस जो है इसको ढूंढ रहा है। एग्जैक्टली क्या होता है, 1980 में ibrahim aqil ने एक मास्टर स्ट्रोक प्लान किया था, जिसमें ibrahim aqil ने अपने तरफ से बेरूत के जो यूएस एम्बेसी था उसमें अटैक किया और यूएस सिटीजन्स को वहां मार दिया, जिसके वजह से तब से ही यूएस अपने तरफ से, साथ ही साथ इसराइल भी अपने तरफ से, दोनों कंट्री मिलके ibrahim aqil को ढूंढ रहा था। और अभी जो चांस मिला इसराइल को तो इसराइल ने अपने तरफ से ये एयर स्ट्राइक किया और जिसमें ये ibrahim aqil का कम्प्लीटली डेथ हो गई। ibrahim aqil को Hezbollah के अंदर तहसीन करके बुलाया जाता था और जब से फौज शकर का डेथ हुआ था उसके बाद से ज़्यादातर जो काम है वो ibrahim aqil ही संभालते थे। और अगर किसी काम में ibrahim aqil को कोई भी रिपोर्ट करना होता था तो वो रिपोर्ट करते थे डायरेक्ट हसन नसरुल्लाह को। तो प्रेजेंटली अगर देखा जाए फौज शकर साथ ही साथ ibrahim aqil दोनों का डेथ हो गया और हसन नसरुल्लाह जो है वो नो डाउट अभी यूएस और इसराइल के टारगेट में है। हो सकता है कि इसराइल अपने तरफ से आगे जाके कोई ऑपरेशन करे against Hassan Nasrallah. On the other side presently Israel का जो टारगेट है कि भाई Hezbollah को कम्प्लीटली मिटाना, क्योंकि प्रेजेंटली अगर हम लोग देखें हमास का जो पावर था वो कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय हो गया है। आज के डेट में भी हमास के जो लीडर्स है वो लोग गाजा में नहीं है, वो लोग गाजा से भाग गए हैं, क्योंकि उन लोगों को डर है कि भाई गाजा में रहेंगे तो इसराइल हम लोग को नहीं छोड़ेगा, इसराइल हम लोग को ऊपर अटैक करेगा। ऑन द अदर साइड धीरे धीरे Hezbollah का जो पावर है वो भी आपका डिस्ट्रॉय कर रहे हैं इसराइल। तो अगर देखा जाए जो इसराइल का एग्जैक्टली सपना है कि भाई अपना जो कंट्री है उसको हम लोग और भी एक्सपेंड करेंगे, गाजा जो है वो इसराइल के अंदर आ जाएगा, लेबनान का कुछ पार्ट जो है वो इसराइल का अंदर आ जाएगा। एग्जैक्टली इसराइल का जो सपना है कि भाई कंट्री को और भी बड़ा करना है, जिसमें हम लोग अपने तरफ से डिफरेंट कंट्रीज को आजू बाजू में जो भी है उसको हम लोग अंदर ले लेंगे इसराइल का, और इसराइल और भी एक बड़ा कंट्री हो जाएगा। ये ड्रीम फुलफिल करने के लिए इसराइल अपने तरफ से ये स्टेप ले रहा है, जिसके वजह से इसराइल ने पहले हमास को टारगेट किया, अभी जाके Hezbollah को टारगेट करे और भी डिफरेंट कंट्री जैसे ईरान या फिर डिफरेंट कंट्रीज के साथ इसराइल का तो कुछ झड़प लगा ही रहता है।
तो होपफुली ये जो इंसिडेंट है ये अभी थमने वाला नहीं है, क्योंकि इसराइल तो रुकने वाला नहीं है। On the other side Hezbollah इसका कुछ ना कुछ तो जवाब देगा, तो आगे जाके इसमें और भी चैप्टर ऐड होगा। तो इस कहानी में जब भी नया कोई चैप्टर आया होगा मैं आप लोग के लिए एक नया वीडियो बना के लाऊंगा। ऑन द अदर साइड अगर ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगा तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा मेरा YouTube channel that is Atanu Paul A T A N U space P O L को जाकर सब्सक्राइब कीजिए। डिफरेंट टॉपिक में आपको डिफरेंट इंटरेस्टिंग वीडियो वहाँ मिलने वाला है। जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है आपका लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ शेयर कीजिए, इससे उनको पता चलेगा कि आपका जो टेस्ट है एग्जैक्टली क्या है, आपको क्या देखना अच्छा लगता है। ऑन द अदर साइड हम लोग जैसे जो क्रिएटर है, हम लोग का जो रोजी रोटी है वो भी चलता रहेगा। और जब भी चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं जो बेल आइकन है उसमें क्लिक कर दीजिएगा, क्योंकि दिन में डिफरेंट टाइम में वीडियोस आता है, जब भी आएगा आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।